नमस्कार, HP Examnotes में आपका स्वागत है। ये हमारा second mock test है और आज हम इसी को ही डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर जो मैंने क्वेश्चंस का लेवल रखा हुआ है वो बहुत इजी रखा हुआ है। अगर आप लोग यहाँ पर भी अच्छा जो है स्कोर गेन नहीं कर पाए पाए तो ये तो अपने आप में सीरियसली मैं सोचने वाली बात है कि फिर हम जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के एग्ज़ाम को कैसे क्रैक करेंगे। अगर ऐसा है तो आप लोगों को अपनी तैयारी तैयारियाँ जो है ज़बरदस्त तरीके से शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि अब तो कुछ ही दिन बचे हुए हैं ना इस एग्ज़ाम को लेकर। यहाँ पर मैं जो है स्लाइडों को स्क्रॉल कर रहा हूँ। आप लोगों ने क्या करना है कि यहाँ पे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, अपनी नोटबुक में पेज में अपने आंसर को लिखना है, फिर बाद में जो है आंसर की के साथ मैच करने हैं अपने क्वेश्चंस को कि आपका क्या स्कोर बन रहा है। आप उस पेज की फ़ोटो जो है मुझे भी मेल कर सकते हैं मेरी ईमेल आईडी पे, जो भी मैंने यहाँ पे दे दी हुई होगी डिस्क्रिप्शन में। आप उस ईमेल आईडी में जो है उस फ़ोटो को मुझे मेल कर सकते हैं ताकि मुझे भी पता रहे कि मेरे स्टूडेंट्स का क्या स्कोर बन रहा है और आगे मुझे जो है किस लेवल की मेहनत करनी है अपने स्टूडेंट्स के लिए mock test को बनाने के लिए, या फिर कोई भी कंटेंट जो मैं यहाँ प्रोवाइड करवाता हूँ, किसी भी कंटेंट को प्रोवाइड करवाने के लिए मुझे किस लेवल की मेहनत करनी है। अगर आप इस mock test की पीडीएफ चाहते हैं तो आप मुझे जो है मेल कर सकते हैं, मैं आप लोगों को जो है पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बट मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वॉच टाइम बिल्कुल भी इंक्रीज़ नहीं हो रहा है चैनल पे, तो मेरी आप लोगों से ऐसी रिक्वेस्ट है कि भाई देख लें पूरी वीडियो को। ऐसा कोई ज़रूरी फोर्स नहीं है, अगर आप लोग नहीं देखना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी है, बट अगर आप लोग मेरा थोड़ा बहुत सुन लेते हैं तो जो है देख सकते हैं आप मेरे वीडियो को पूरा। सपोर्ट की ज़रूरत है भाई आप लोगों की। आज के इस mock test को जो है शुरू करते हैं, देखते हैं यहाँ पर कि एक्चुअल में किस लेवल के क्वेश्चंस जो है पूछे गए हैं, कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और एरिया जो है क्या रहने वाला है सिलेक्शंस का। शुरू करते हैं इस mock test को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ है, dash key combination that lets you toggle between open windows. ठीक है, तो यहाँ पर वो कौन सा की कॉम्बिनेशन है जो आपके ओपन विंडो के बीच में टॉगल कर जाएं। ठीक है, तो जिसके जरिए जो है हम अपन अपनी ओपन विंडो में जो है टॉगल कर जाएं। टॉगल का मतलब है कि मान लो बात की आपने, हमने अपने कंप्यूटर में जो है दो तीन विंडो को ओपन कर रखा है। जैसे एक में हमने वर्ड प्रोसेसिंग को ओपन कर रखा है, दूसरे में हमने क्रोम को ओपन कर रखा है, तीसरे में हमने कोई दूसरा सॉफ्टवेयर एम एस एक्सेल को ओपन किया हुआ है। तो अगर हम इन तीनों विंडो में टॉगल करना चाहते हैं तब हम यहाँ पे कौन सा की कॉम्बिनेशन जो है प्रेस करेंगे ताकि विंडो में टॉगल कर पाए हम लोग, तो ये हम लोगों ने बताना है। इसका आंसर जो है डी सही आंसर है। अलर्ट प्लस टैब जब हम प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड का तो हम जो है अपने कंप्यूटर के ओपन विंडो में जो है टॉगल कर पाएंगे। तो डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Dash is the act of copying or downloading a program from a network and making multiple copies of it. तो यहाँ पर एग्जामिनर हमसे पूछ रहा है कि इनमें से वो कौन सा एक्ट ऑफ कॉपिंग या डाउनलोडिंग ऑफ प्रोग्राम है नेटवर्क से, जिसके बाद जो है हम उसकी जो है प्रोग्राम की जो है मल्टीपल कॉपीज बना लेते हैं। तो इनमें से वो कौन सा प्रोग्राम है या फिर क्या है, तो ये हम लोगों ने बताना है। तो इसका सही आंसर सी है, सॉफ्टवेयर पायरेसी जो है वो एक्ट ऑफ डाउनलोडिंग और प्रोग्राम है जिसमें जो है हम मल्टीपल कॉपीज़ बनाते हैं। पायरेसी क्या मीनिंग रखता है यहाँ पर? पायरेसी का मतलब रहता है कि कंपनी कोई भी जो है प्रोग्राम को बनाएगी, ओरिजिनल फॉर्म में बनाएगी, तो जो है ब्लैक मार्केट में क्या होता है कि उस प्रोग्राम को जो है पायरेसी कर दिया जाता है, मतलब कॉपी कर दी बना दी जाती है ब्लैक मार्केटिंग के लिए। जैसे कई बार हम देखते हैं कि हमारे लैपटॉप में जो है ओरिजिनल विंडो रहती है, फिर पायरेसी वाली विंडो भी हमें मिल जाती है पाँच छः सौ रुपये में, तो वो उसे पायरेसी बोलती है। और बॉलीवुड में भी तो कई बार आवाज़ उठाते हैं सेलिब्रिटी कि पायरेसी को जो है कम कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए, सरकार को इसके अगेंस्ट जो है कड़े जो है नियम बनाने चाहिए ताकि बॉलीवुड जो है सर्वाइव कर सके। इसमें क्या रहता है कि जो भी हमारा ओरिजिनल कॉपी रहती है उसकी जो है मतलब डुप्लीकेट कॉपियाँ बनाई जाती है मार्केट में जो है ब्लैक तरीके से बेचने के लिए। तो इसका सही आंसर क्या है? सी है, सॉफ्टवेयर पायरेसी। और उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ ही गया होगा और ऐसी चीज़ें तो समझ जो है पता होनी ही चाहिए। एनी लेटर, नंबर और symbol found on the keyboard that you can you can type into the computer. ठीक है, कोई भी लेटर या सिंबल रहते हैं कीबोर्ड के जिसे जिसे जो है हम कंप्यूटर में टाइप करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम कैरेक्टर बोलते हैं। तो बी इसका सही आंसर है। What is the purpose of query? Query का क्या पर्पस रहता है कंप्यूटर के दुनिया में या फिर कंप्यूटर वर्ल्ड में क्वेरी का क्या पर्पस रहता है? तो इसका सही आंसर है all of these is correct answer. D इसका सही आंसर है। पायरेसी क्वेरी में हम इनपुट और आउटपुट डेटा की डिटेल भी रखते हैं, आउटपुट डेटा की डिटेल रखते हैं, शॉर्ट एंड फिल्टर्स भी डेटा को हम कर सकते हैं कि वहाँ पे हमें किस लेवल का डेटा चाहिए और किस लेवल का डेटा जो है नहीं चाहिए, फिल्टर भी कर सकते हैं हम इसमें। तो इसका जो है डी सही आंसर है। आगे देखते हैं synonym can be reviewed with. ठीक है, तो सिनोनियम्स हम कहाँ जो है रिव्यू कर सकते हैं अपने एम एस वर्ड में, तो ये हम लोगों को बताना है। तो ये हमने जो है एम एस वर्ड वाले सेक्शन में बहुत अच्छे से किया हुआ है, प्रैक्टिकली परफॉर्म भी किया हुआ है इस टास्क को। तो इसका सही आंसर जो है बी है। थिजोरस टूल्स में जो है हम सिनोनियम्स को वहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप लोग भी प्रैक्टिकल देखना चाहते हैं तो एम एस वर्ड वाला जो हमारा वीडियो लेक्चर है उसको आप देख सकते हैं। Nowadays phishing has become a criminal practice of using social engineering over which of the following. तो यहाँ पर एग्जामिनर हमसे पूछ रहा है कि आजकल के दिनों में जो है फिशिंग क्रिमिनल प्रैक्टिस की तरह जो है यूज़ की जा रही है, तो उसके लिए जो है इनमें से किस इंजीनियरिंग का जो है सोशल इंजीनियरिंग का यूज़ किया जाता है फिशिंग को करने के लिए, तो ये हम लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर है बी, मोबाइल फ़ोन से। तो बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि हम लोगों ने देखा भी है कि कई बार जो है अधिकतर जो है मोबाइल फ़ोन पे ही फ्रॉड कॉल्स आती है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, what kind of software would you most luckily use to keep track of billing account. ठीक है, तो बिलिंग अकाउंट के लिए हम इनमें से कौन सा जो है सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, मोस्ट मोस्टली कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, और तो ये हम लोगों को पता है कि हम स्प्रेडशीट ज़्यादा यूज़ करते हैं, मीन्स कि हम एम एस एक्सेल ज़्यादा यूज़ करते हैं बिलिंग के लिए। तो सी इसका सही आंसर है। ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, बस दूसरे तरीके से थोड़ा सा पूछा हुआ है। In the M I C R code line structure what do represent the first three digit of short field number consisting of nine digit. ठीक है, तो M I M I C R code में जो लाइन स्ट्रक्चर रहता है उनमें से जो है फर्स्ट तीन जो डिजिट रहते हैं हमारे शॉर्ट फील्ड में वो क्या कंसिस्ट करते हैं। ठीक है, तो M I C R number वो रहता है, कोड वो रहता है जो हमारे चेकबुक में रहता है, आप लोग कभी देख लेना उसको, नाइन नंबर का कोड रहता है हमारे चेकबुक में, उसे हम M I C R code बोलते हैं। तो यहाँ पे जो पहले तीन कोड जो रहते होंगे, पहले तीन डिजिट जो रहते हैं वो हमारे सिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसका ए सही आंसर है। फिर उसके बाद के जो तीन कोड रहते हैं वो हमारे बैंक कोड को रिप्रेजेंट करते हैं। फिर उसके बाद जो हमारे बैंक की कौन सा बैंक है, एस बी आई बैंक है, पी एन बी बैंक है, वगैरह वगैरह। फिर उसके बाद जो तीसरे जो तीन नंबर्स रहते हैं वो हमारे ब्रांच को जो है ब्रांच कोड को, मतलब वहाँ पे ब्रांच कोड रहता है लास्ट के तीन नंबर, ताकि उसे पता चले कि हमारे कौन सी ब्रांच है। एस बी आई तो है बट एस बी आई जो है कौन सी ब्रांच है, सिटी में तीन चार रहती है ना ब्रांचें, तो उसे हम ब्रांच को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर ए है और बाकी भी हम लोगों को पता चल गया है कि वहाँ पे जो नाइन कोड रहते हैं वो किस फॉर्मेट में रहते हैं। आगे देखते हैं, most of the internet banking site provide which of the following feature to reduce the risk of keystroke logging for the password entry. ठीक है, तो most of internet banking site क्या करती है कि रिस्क को जो है कम करने के लिए इनमें से कौन सा फीचर जो है की स्ट्रोक का लॉगिन के लिए यूज़ करती है, तो ये हम लोगों को बताना है। तो ये तो बहुत आसान है, ए इसका सही आंसर है, वर्चुअल कीबोर्ड का यूज़ करते हैं वो। ठीक है, तो जब हम कई बार देखते हैं, जब हम इंटरनेट बैंकिंग को लॉगिन करते हैं या फिर कोई भी हमारी बैंकिंग्स जो रहती है ऑनलाइन बैंकिंग्स को जब हम वहाँ पर लॉगिन करते हैं तो हमें एक वर्चुअल कीबोर्ड का भी वहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है, ताकि हमारे कीबोर्ड के की स्ट्रोक को जो है रिकॉर्ड ना किया जाए, थोड़ा सा उसमें ज़्यादा सिक्योर रह जाता है जब हम वर्चुअल कीबोर्ड का यूज़ करते हैं किसी भी साइट में। तो ये भी हम लोगों को समझ आ गया, बहुत आसान क्वेश्चन था, एवरीडे लाइफ से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। What is the ultimate purpose of defragmentation? Defragmentation का अल्टीमेट पर्पस क्या है ये हम लोगों ने बताना है। डीफ्रेगमेंटेशन और फ्रेगमेंटेशन हमने बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है, तो ये भी हम लोगों को पता होना चाहिए कि इसका हमारा अल्टीमेट पर्पस क्या रहता है। तो हमें पता है कि इसका जो है बी सही आंसर है, क्रिएट फ्री, ठीक है, क्रिएट मोर फ्री स्पेस के लिए हम क्या करते हैं, डीफ्रेगमेंटेशन का यूज़ करते हैं। उसमें क्या रहता है कि हमारी मेमोरी को जो है सही तरीके से जो है वहाँ पे फ्रेगमेंट फ्रेगमेंटेशंस कर दी जाती है कि ताकि हमारा जो है सिस्टम में ज़्यादा स्पेस क्रिएट कर सकें। तो बी इसका सही आंसर है। आगे देखते हैं, what is the purpose of keeping electronic device such as computer, television and remote control device on sleep mode. ठीक है, तो हमारा मेन पर्पस क्या रहता है अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का, जैसे कि कंप्यूटर हो गया, टेलीविज़न हो गया और रिमोट कंट्रोल हो गया, कि डिवाइस, डिवाइस को स्लीप मोड में डालने का। तो ये हमसे एग्जामिनर पूछ रहा है कि हमारा क्या पर्पस है डिवाइसेस को, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को स्लीप मोड में रखने का। ठीक है, तो इसका सही आंसर ए है, रिड्यूस पावर कंजप्शन। ठीक है, अगर हम अपने कंप्यूटर सिस्टम की पावर कंजप्शन को रिड्यूस करना चाहते हैं तो हम स्लीप मोड को जो है यूज़ करते हैं। ठीक है, स्लीप मोड को हम तब यूज़ करते हैं कि हम पाँच दस मिनट के लिए, पंद्रह मिनट के लिए बाहर जा रहे हैं, जा रहे हैं और हम चाहते हैं कि हम अपने कंप्यूटर को ऑफ नहीं करना चाहते और पावर भी बची रहे, तो हम वहाँ, हमें वहाँ पे क्या मिलता है, स्लीप मोड का एक ऑप्शन मिलता है। ठीक है, आगे देखते हैं, उम्मीद है आप लोगों को समझ आ ही गया होगा, बहुत आसान से क्वेश्चन है। Message with replies on a news group is often is called a. ठीक है, जो मैसेज रहता है न्यूज़ ग्रुप में जिसे हम रिप्लाइज करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, ऑफ्टन इज कॉल्ड, उसे हम क्या बोलते हैं, तो इसका सही आंसर सी है, उसे हम थ्रेड बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और जो है अपनी अलग वेटेज रखते हैं ऐसे क्वेश्चंस। ठीक है, तो उसे हम थ्रेड बोलते हैं। जैसे कोई कहीं अब तो जो है आजकल प्राइवेसी जो है बहुत अच्छी हो गई है, बहुत स्ट्रांग हो गई है। जैसे व्हाट्सअप जो है एंड टू एंड इंक्रिप्शन देता है, इंस्टाग्राम भी अलग लेवल की प्राइवेसी देता है और मैसेंजर भी अलग लेवल की, मैक्सिमम जो है एंड टू एंड इंक्रिप्शन जो है आजकल प्राइवेसी दे रहे हैं। तो आजकल तो ये ज़्यादा नहीं है, बट पहले पहले क्या रहता था कि हम कोई ग्रुप जब क्रिएट करते थे फेसबुक पे या कोई सोशल नेटवर्क पे, मैसेंजर वगैरह वगैरह पे, तो वहाँ पे जो है दूसरे बंदे जो है, दूसरे ही लोग जो है खुद ब खुद जो है वहाँ पे एक्सेस कर लेते थे ग्रुप, ग्रुप में, और फिर वहाँ पे कुछ भी डालते रहते थे, तो उसे हम थ्रेड बोलते हैं। आजकल इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल वो रहता है जहाँ पर आजकल जो जूम की क्लासेस लगती थी ऑनलाइन, जब क्लासेस ले रहे थे यूनिवर्सिटी कॉलेज की, तो वहाँ पर जो उनका जो है वीडियो रूम जो रहता है वहाँ पे कोई तीसरा पर्सन ही जो है एंटर कर जाएगा और वहाँ पे जो है अनवांटेड थिंग्स करने लग जाता है, तो उसे क्या बोलते हैं, थ्रेड ही बोलते हैं। तो जो है जो भी है आप लोगों को समझ आ गया होगा। आगे देखते हैं, the facility available in the internet are, जो फैसिलिटीज़ अवेलेबल रहती है इंटरनेट में वो कौन सी रहती है, तो ये हम लोगों को बताना है। Electronic mail, remote login, file transfer, word processing. ठीक है, तो हम लोगों ने जो है इसका सही आंसर बताना है कि इसका सही आंसर क्या है, कौन सी फैसिलिटीज़ मिलती है हमें इंटरनेट पे। तो इसका सही आंसर है बी वन टू थ्री, जितनी भी पहली तीन फैसिलिटीज़ है ये electronic mail, remote login, file transfer वगैरह वगैरह, ये हमें जो है इंटरनेट से मिल जाती है ये फैसिलिटी। ठीक है, रिमोट लॉगिन का हम लोगों ने कई बार देखा है कि हम लोग बाहर भी होते हैं, मार्केट में भी रहते हैं, तब भी हम इंटरनेट के जरिए जो है अपने घरों की चीज़ें या कोई और दूसरी चीज़ों को जो है कंट्रोल कर सकते हैं, तो उसे हम रिमोट लॉगिन बोलते हैं। ठीक है, जो हम जो है इंटरनेट के जरिए कंट्रोल करते हैं उसे हम रिमोट लॉगिन बोलते हैं। जैसे हम सैटेलाइट वगैरह वगैरह लॉन्च करते हैं, रोबोटिक्स में जो भी चीज़ें हम कंट्रोल करते हैं वो रिमोट लॉगिन से ही करते हैं। आगे देखते हैं, A term associated with the comparison of processing speed of different computer system is, तो हम लोगों ने वो टर्म बतानी है जिसमें हम कंप्यूटर के प्रोसेसिंग की स्पीड को का कंपैरिजन करते हैं, तो वो हम लोगों ने बताना है। तो इसका सही आंसर सी है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड, ठीक है। तो मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड हम टर्म यूज़ करते हैं कंप्यूटर के जो है प्रोसेसिंग की स्पीड को जानने के लिए कि भाई कोई कंप्यूटर कितनी एक सेकंड में कितनी इंस्ट्रक्शंस को जो है प्रोसेसिंग करता है। तो सी इसका सही आंसर है million instruction per second. Microprocessor can be use to make, microprocessor जो है हम किसका इनमें से किसको बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो ठीक है। तो माइक्रो प्रोसेसर तो इनमें से सभी में हम यूज़ करते हैं, तो D all of this is correct answer. Computer में भी करते हैं, डिजिटल सिस्टम में भी करते हैं और कैलकुलेटर्स में भी करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, each model of computer has unique, ठीक है। जो हमारा कंप्यूटर का कोई भी मॉडल रहता है तो उसमें क्या यूनिक रहता है, तो उसमें जो है मशीन लैंग्वेज जो है हर कंप्यूटर के मॉडल्स की जो है अपनी यूनिक रहती है, तो इसका बी सही आंसर है। The term baud is measure of the, ठीक है। तो जो हमारा टर्म बाउड होता है नेटवर्किंग सिस्टम में, कम्युनिकेशन सिस्टम में, तो हम उसी को जो है किस में मेजर करते हैं, किसके लिए यूज़ करते हैं, किसको मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं। तो इसका सही आंसर ए है speed at which data travel over the communication line, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, हम स्पीड को मेजर करते हैं कि कम्युनिकेशन लाइन में जो है स्पीड कितनी हाई रेट से ट्रांसफ़र हो रही, हो रही है या क्या क्या बोलते हैं ट्रांसमिशन स्पीड कितनी है वगैरह वगैरह, उसके लिए हम टर्म जो है बाउड यूज़ करते हैं और इसे समटाइम जो है बी डी से भी रिप्रेजेंट किया जाता है और बैंडविड्थ भी बोला जाता है। आगे देखते हैं which of the following is the product of data processing, ठीक है। तो इनमें से डेटा प्रोसेसिंग का कौन सा प्रोडक्ट है ये हम लोगों ने बताना है। तो इसका सही आंसर ए है इन्फॉर्मेशन, ठीक है। कोई भी डेटा को जब हम प्रोसेसिंग करते हैं तो वो हमें जो है इन्फॉर्मेशन ही देता है। The CPU consist of, CPU जो है किससे बनाया जाता है ये हम लोगों ने बताना है। तो सीपीयू बनाते हैं हम कंट्रोल यूनिट से, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट से और एक वहाँ पे प्राइमरी स्टोरेज जो है डिवाइसेस रहते हैं। तो इसका सी सही आंसर है। Which of the following is true about primary storage, इनमें से जो है प्राइमरी स्टोरेज का के बारे में क्या सही है ये हम लोगों ने बताना है। It is a part of the CPU, ये भी सही है, हमने ऊपर वाले भी क्वेश्चंस में देखा है। It allow very fast access to data, ये भी हम लोगों को पता है कि प्राइमरी स्टोरेज जो है बहुत फास्ट तरीके से जो है डेटा को एक्सेस करता है। It is relatively more expensive, और ये ज़्यादा एक्सपेंसिव रहती है as comparison to secondary memory. तो इसका जो है सही सारे स्टेटमेंट सही है, तो डी इसका सही आंसर है, all of the above above is correct about primary storage. आगे देखते हैं which of the following is the most powerful type of the computer, इनमें से most powerful type of computers कौन सा है? सुपर कंप्यूटर जो है most powerful type of computer है। Software instruction intended to satisfy user specific processing need are called, ठीक है। कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्ट्रक्शन रहती है जो यूजर को यूजर की डिमांड को सेटिस्फाई करती है और स्पेसिफिक प्रोसेसिंग करती है यूजर के हिसाब से, तो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या रहते हैं कि हम इसे जो है यूज़र के लिए भी की डिमांड के हिसाब से भी बना सकते हैं, स्पेसिफाई करते हैं हैज़ जैसे कि यूज़र्स के लिए कि यूजर्स जो है इनको जो स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो डी इसका सही आंसर है।
Which one of the following can produce the final product of machine processing in a form usable humans, ठीक है, तो इनमें से वो कौन सा है जो फाइनल प्रोडक्ट है मशीन प्रोसेसिंग का और जो है वो ह्यूमंस के यूजेबल फॉर्म में रहता है, ह्यूमंस के लिए यूजेबल फॉर्म में रहता है, तो ये हम लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर डी है, आउटपुट डिवाइसेस। आउटपुट डिवाइसेस जो है मशीन प्रोसेसिंग का फाइनल प्रोडक्ट रहते हैं और वो कहीं ना कहीं जो वहाँ से प्रोडक्ट निकलता है वो ह्यूमंस के लिए यूजेबल फॉर्म में रहता है, जैसे कि प्रिंटर वगैरह वगैरह। प्रिंटर में क्या रहता है कि हम कोई भी प्रिंटिंग निकालेंगे वो मशीन्स का फाइनल प्रोडक्ट रहता है और हमारे लिए भी यूजेबल फॉर्म में रहता है, तो डी इसका सही आंसर है। Working of the wide area network generally involves, ठीक है, तो वाइड एरिया नेटवर्क की जो वर्किंग रहती है उनमें जनरली कौन सा इन्वॉल्व रहता है, सैटेलाइट इन्वॉल्व रहती है, तो ए इसका सही आंसर है। C language is a successor of, C language जो है इनमें से किसकी सक्सेसर है, तो सी लैंग्वेज जो है बी लैंग्वेज की सक्सेसर है, ए इसका सही आंसर है। A source program is the program written in dash language, ठीक है, जो हमारा सोर्स प्रोग्राम रहता है उनको जो है हम उसे जो है इनमें से किस लैंग्वेज में लिखते हैं, तो सोर्स प्रोग्राम हमने पहले भी देखा है कि हाई लेवल लैंग्वेज का प्रोग्राम रहता है source program. A typical modern computer use, ठीक है, जो हमारे आजकल मॉडर्न कंप्यूटर्स जो रहते हैं वो इनमें से क्या यूज़ करते हैं, इसका सही आंसर जो है बी है। Large scale integration integrated chip या इंटीग्रेशन चिप का वो यूज़ करते हैं, तो बी इसका सही आंसर है। Which of the following perform modulation and demodulation, ठीक है, तो इनमें से कौन जो है मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन परफॉर्म करता है, तो इसका बी सही आंसर है। मॉडम जो है मॉड्यूलेशन भी परफॉर्म करता है और डीमॉड्यूलेशन भी परफॉर्म करता है, क्योंकि मॉडम में देखा है हमने कि मॉडम जो है वायर वायर्ड से कनेक्ट रहते हैं और आगे वायरलेस ही डाटा को ट्रांसमिट करते हैं, तो दोनों ये परफॉर्म करते हैं, डीमॉड्यूलेशन भी और मॉड्यूलेशन भी। A four bit number is given has one double zero one, its ones complement is, ठीक है, तो हमारे पास ये नंबर दिया हुआ है वन डबल जीरो वन, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट हम लोगों ने बताना है, तो इसका वंस कॉम्प्लीमेंट क्या रहेगा ये हम लोगों ने देखना है। वंस कॉम्प्लीमेंट में क्या रहता है कि जहाँ पर वन वन, जहाँ पर वन रहता है वहाँ पर हम जीरो कर देते हैं, जहाँ पे जीरो रहता है वहाँ पे वन कर देंगे, तो ये तो बहुत आसान है। और तो इसका सही आंसर क्या है, सी रहेगा। सी में क्या है, जहाँ पे वन है वहाँ पे हमने जीरो कर दिया, जहाँ पे जीरो है वहाँ पे हमने वन वन कर दिया, और फिर जहाँ लास्ट में वन है वहाँ पे हमने जीरो कर दिया, ठीक है। जब हम हमारे से ये पूछा जाएगा कि टू किसी भी बाइनरी नंबर का टूज कॉम्प्लीमेंट बताइए, तो हम लोगों ने क्या करना है कि पहले इसको जो है वंस कॉम्प्लीमेंट में जो है कन्वर्ट कर देना है, जहाँ पे जीरो है वहाँ पे वन कर देंगे, जहाँ पे वन है वहाँ पे जीरो कर देंगे, फिर उसका जो लास्ट डिजिट रहता है उसमें हमने वन को ऐड कर देना है, और जब हम उसको ऐड कर देंगे तो उसका हम टू टूज कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे। बट आप लोगों ने वहाँ पे याद रखना है कि वन प्लस वन जब वहाँ पे टू होगा तो हम बाइनरी में टू को कैसे लिखते हैं, बाइनरी में हम टू को लिखते हैं जीरो वन की फॉर्म में लिखते हैं, फिर पहले वहाँ पे जीरो आ जाएगा और वहाँ से एक कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, फिर वो कैरी आगे आपको ऐड करना है, तो ऐसे करके हम जो है टू एस कॉम्प्लीमेंट भी परफॉर्म कर सकते हैं। बहुत आसान है ये।
और आप लोगों ने यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताना है कि वन डबल जीरो वन जो है डेसिमल फॉर्मेट में जो है कौन सा नंबर है, तो ये आप लोगों ने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, BCD number are obtain, BCD numbers को हम कैसे ऑब्टेन कर सकते हैं ये हम लोगों ने बताना है। When each decimal digit is represented by four bit binary number, जब हम किसी डेसिमल नंबर को जो है फोर बिट बाइनरी नंबर में रिप्रेजेंट करेंगे तब हम जो है वहाँ पे बीसीडी नंबर को ऑब्टेन कर सकते हैं। तो सी इसका सही आंसर है। और हमने देखा है, पहले भी किया हुआ है कि बीसीडी नंबर को, डेसिमल नंबर को हम कैसे बाइनरी नंबर में जो है कन्वर्ट करते हैं, या फिर हेक्साडेसिमल ऑक्टा नंबर को हम कैसे बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, a gate in which all input must be low to get a high output is called. एक गेट है जिसमें ऑल इनपुट जो है लो रहती है और हमें जो है हाई आउटपुट मिलती है, तो इनमें से वो गेट कौन सा रहने वाला है ये हम लोगों ने बताना है। तो इसका सही आंसर है नॉर गेट। नॉर गेट में हम लोगों ने देखा था कि नॉर गेट का जो टेबल है जीरो जीरो, जब हमारी लो दोनों इनपुट जो है जीरो जीरो रहती है तब हमें आउटपुट जो है हाई मिलती है, वन मिलती है। जब हमारे पास जीरो वन आउट इनपुट रहेगी तब भी हमें लो आउटपुट मिलेगी, जब हमारे पास वन जीरो इनपुट रहेगी तब भी हमारे पास लो आउटपुट मिलेगी, और जब हमारे पास इनपुट वन वन रहेगी तब भी लो आउटपुट ही मिलेगी, जीरो मिलेगी। जब हमारे पास जीरो जीरो रहेगा तब हमें जो है हाई आउटपुट मिलती है। तो ऐसा किस में होता है, नॉर गेट में होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in TDM slot are further divided into, जो टीडीएम स्लॉट रहते हैं उसे हम आगे डिवाइडेड किस में करते हैं, तो ये हम लोगों को बताना है। टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग ये प्रोसेस रहता है, इसको हम ज़्यादा कहाँ पे यूज़ करते हैं, उसे हम करते हैं कॉल्स में ज़्यादा यूज़ करते हैं। जैसे हम लोगों को पता है कि मान लो बात की एक टावर जो है 120 जो है कॉल को एट एक टाइम में 120 कॉल को परफॉर्म करे कर सकता है, ठीक। उसके बाद तो वो बोलता है ना कि lines all lines are busy please try later after some time, ऐसा कुछ बोलता है। बट अगर 120 कॉल को वो एक टाइम में जो है परफॉर्म करेगा तो वहाँ पे जो है टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग जो है टेक्निक का यूज़ करते हैं। जैसे मान लो अगर हम 10 बंदे जो है कॉल को एक, एक टाइम में कर रहे हैं तो वहाँ पे 10 बंदों के लिए जो है अलग अलग टाइम जो है स्लॉट कर दिए जाएंगे, माइक्रो सेकेंड्स में रहते हैं स्लॉट, फिर हमारा माइंड भी कैच नहीं कर पाता है स्लॉट को कि कॉल ड्रॉप हो रही है कि नहीं हो रही है। तो टीडीएम में जो है स्लॉट्स को किस में आगे डिवाइड कर दिया जाता है, फर्दर आगे जो है फ्रेम्स में डिवाइड कर दिया जाता है। तो बी इसका सही आंसर है। तो थोड़ा बहुत आप लोगों को समझ आ गया होगा, जितना भी मैंने बताया है इतना ही काफ़ी है अभी के लिए। तो बी इसका सही आंसर है। A characteristics of multi programming system is, multi programming system की करेक्टरिस्टिक्स क्या है ये हम लोगों को बताना है और इसका सही आंसर जो है बी रहने वाला है। Concurrent processing of two or more programs, ठीक है, दो और, और दो से ज़्यादा प्रोग्राम की कंक्यूरेंट प्रोसेस जो रहती है वो मल्टी प्रोग्रामिंग सिस्टम की करेक्टरिस्टिक्स रहती है। तो बी इसका सही आंसर है। यहाँ पे जो हम लोगों को समझना है वो कंक्यूरेंट का मीनिंग समझना है कि कंक्यूरेंट क्या मीनिंग रखता है अपने आप में। कंक्यूरेंटिंग जो है एक कंप्यूटिंग मॉडल रहता है इनमें, जिसमें कि हम जो है मल्टीपल प्रोसेस को जो है मल्टीपल प्रोसेसर की इंस्ट्रक्शंस को जो है एग्जीक्यूट करते हैं साइमल्टेनियसली, ताकि हमारा जो है सिस्टम जो है बेटर परफॉर्मेंस कर सके। तो कंक्यूरेंट प्रोसेस में ऐसा रहता है। कंक्यूरेंट प्रोसेस को हम जो है पैरेलल प्रोसेसिंग भी बोलते हैं, तो इसलिए इसका बी सही आंसर है।
Communication circuit that transmit data in both direction but not at the same time are operating in, ठीक है। कम्युनिकेशन सर्किट है जो डेटा को जो है बहुत डायरेक्शन में ट्रांसमिट करता है पर एक टाइम में नहीं, ठीक है। इसका मतलब ये है कि मतलब एक टाइम में जो है एक तरफ डेटा ट्रांसमिट करेगा, फिर एक दूसरे टाइम में दूसरी तरफ ही डेटा को ट्रांसमिट करेगा, तो ये हम लोगों ने बताना है। तो इसका सही आंसर है half duplex mode. Half duplex mode data को बहुत डायरेक्शन में तो ट्रांसमिट करता है बट एट ए टाइम वो सिर्फ एक डायरेक्शन में डेटा ट्रांसमिट करेगा। जब वहाँ से उसको जो है रिसीविंग बिट जो है वापस रिसीव हो जाएगी तब वो दूसरी डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसमिट करेगा। तो इसका जो है सही आंसर बी है। हमें हमने यहाँ पे जाना कि हाफ डुप्लेक्स मोड में डेटा को हम बहुत डायरेक्शन में तो ट्रांसमिट कर सकते हैं बट वहाँ पे जो है एक टाइम में जो है एक तरफ ही हम डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं। आगे देखते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम फंक्शन में भी इंक्लूड, ऑपरेटिंग सिस्टम का जो फंक्शंस रहता है वो इनमें से क्या इंक्लूड रह, इंक्लूडेड रहता है, तो ये हमने बताना है। इनपुट आउटपुट कंट्रोल भी ऑपरेटिंग सिस्टम के फंक्शंस में इंक्लूड रहता है, वर्चुअल स्टोरेज भी रहता है, मल्टी प्रोग्रामिंग भी रहती है। तो इसका सही आंसर है D, all of these are correct answer, तो डी इसका सही आंसर है। Transmission of computerise data from one location to another location is called, ठीक है। ट्रांसमिशन ऑफ कंप्यूटराइज डेटा जब एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन में हम करते हैं तो उसका सही आंसर क्या है ये हम लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर है डेटा कम्युनिकेशन। डेटा कम्युनिकेशन में हम क्या करते हैं कि एक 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 लोकेशन से दूसरे लोकेशन से हम डेटा को ट्रांसमिट करते हैं। Which of the following item is not used in LAN, local area network में जो है इनमें से कौन सी आइटम का जो है हम यूज़ नहीं करते, तो इसमें हमने ये बताना है। तो लोकल एरिया नेटवर्क में हम मॉडम का यूज़ नहीं करते हैं, तो बी इसका सही आंसर है। Which is the device that converts computer output into a form that can be transmitted over a telephone lines. इनमें से वो कौन सा डिवाइसेस रहता है जो कंप्यूटर आउटपुट को जो है कन्वर्ट करता है उस फॉर्म में जिसे कि हम टेलीफोन लाइंस में भी ट्रांसमिट कर सकते हैं, तो ये हमने बताना है। और इसका सही आंसर डी है, मॉडम जो है ये सारे काम करता है। Which of the following is not used as a secondary storage, इनमें से हम किसे जो है सेकेंडरी स्टोरेज के तौर पे यूज़ नहीं करते, तो इसका सही आंसर ए है, सेमीकंडक्टर मेमोरी को जो है हम सेकेंडरी स्टोरेज मेमोरी के तौर पे यूज़ नहीं करते क्योंकि ये ज़्यादा एक्सपेंसिव रहती है semiconductor memories. The register which contain the data to be written into और read out of the address location is known as, ठीक है। कोई भी रजिस्टर है जिसमें हम डेटा को रिटर्न करते हैं और रीड आउट करने के लिए हम उसे जो है उसके मेमोरी एड्रेस को पता होना चाहिए, तो उसे हम क्या बोलते हैं, तो उसका सही आंसर है मेमोरी डेटा रजिस्टर हम उसे बोलते हैं और इसे हम मेमोरी बफर रजिस्टर के नाम से भी जानते हैं। तो सी इसका सही आंसर है। एक्यूमुलेटर इज ए, एक्यूमुलेटर क्या रहता है हमारे कंप्यूटर सिस्टम में, एक्यूमुलेटर इज ए एक टाइप का रजिस्टर है एक्यूमुलेटर, तो डी इसका सही आंसर है। Non volatility is an important advantages of, ठीक है, तो नॉन वॉलेटिलिटी जो है इनमें से किसकी इंपॉर्टेंट एडवांटेजेस रहती है, तो इसका आंसर डी है। Both B and C is the advantages of non volatilities, ठीक है। B magnetic tape and disc, magnetic buffer जो है इन इन दोनों की जो है नॉन वॉलेटिलिटी जो है एडवांटेजेस रहती है, तो डी इसका सही आंसर है। When we move from the outermost track to the innermost track in a magnetic disc the density, ठीक है, जब हम मैग्नेटिक डिस्क की आउटर मोस्ट ट्रैक से इनर मोस्ट ट्रैक में जो है मूव करते हैं तब वहाँ पे जो है कौन सी जो डेंसिटी इंक्रीज होगी, डिक्रीज होगी या रिमेन सेम रहेगी, ये हम लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर ए है कि डेंसिटी वहाँ पे जो है इंक्रीज होगी मैग्नेटिक डिस्क की। Which device can draw continuous line? Continuous line इनमें से कौन सा डिवाइस जो है ड्रॉ करता है? प्लॉटर जो है कंटिन्यूस लाइन को ड्रॉ करता है, पहले भी हमने बहुत बार पढ़ा हुआ है ये तो। शेड्यूलिंग इस शेड्यूलिंग क्या है? Allowing job to use the processor, ठीक है, तो हमने पहले ही पढ़ा है कि शेड्यूलिंग क्या रहती है, प्रोसेसर को जो है डिफरेंट टाइप ऑफ जॉब्स को जो है टाइम टू टाइम अलाउ करती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, शेड्यूलिंग बोलते हैं। तो ए इसका सही आंसर है। Bar code store information using, bar code जो है इन्फॉर्मेशन को किस में स्टोर करता है ये हम लोगों को बताना है। तो बार कोड इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता है थिक एंड थिन लाइन्स, ठीक है, थिक एंड थिन लाइन्स में जो है बार कोड जो है इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता है। Which port doesn't exist in computer? Computer में जो है इनमें से कौन सा पोर्ट एग्जिस्ट नहीं करता ये हम लोगों को बताना है। तो डी कंप्यूटर पोर्ट जो है कंप्यूटर में एग्जिस्ट नहीं रहता, यूएसबी पोर्ट, पैरेलल पोर्ट और प्रिंटर पोर्ट तो रहते हैं, तो डी इसका सही आंसर है। In the sign magnitude representation the leading bit, ठीक है, तो साइन मैग्नीट्यूड में जो है लीडिंग बिट क्या रिप्रेजेंटेशंस करती है, तो ये हम लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर डी है, स्टैंड फॉर द साइन, ठीक है, जो हमारी लीडिंग बिट रहती है वो साइन को जो है स्टैंड करती है। वहाँ पे मान लो बात की साइन मैग्नीट्यूड में हमारी लीडिंग बिट फर्स्ट बिट जो है जीरो है, तो वहाँ पे कौन सा साइन रिप्रेजेंट रहेगा, मतलब है कि हमारा सिग्नल जो है पॉजिटिव में है, जीरो का मतलब पॉजिटिव रहता है, अगर वहाँ पे वन रहता है तो हमारा साइन मैग्नीट्यूड में जो हमारा सिग्नल है डेटा जो है वो नेगेटिव वैल्यूज को जो है रखता है, वन नेगेटिव को रिप्रेजेंट करता है और जीरो पॉजिटिव को रिप्रेजेंट करता है। तो वहाँ पे साइन मैग्नीट्यूड में लीडिंग बिट क्या रिप्रेजेंटेशन करती है, स्टैंड फॉर द साइन, तो डी इसका सही आंसर है। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। यार data packet is a packet header together with, ठीक है, तो डेटा पैकेट जो रहता है वो पैकेट हेडर से टुगेदर विद, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं यूजर डेटा, हम उसे बोलते हैं। तो सी इसका सही आंसर है। The application layer of the OSI model is the, ठीक है, तो ओएसआई मॉडल में एप्लीकेशन लेयर कौन सी रहती है, सेवन्थ लेयर रहती है, तो ए इसका सही आंसर है, बहुत बार हम लोगों ने किया हुआ है। Which device can not be shared in network, network में हम जो है इनमें से कौन सा डिवाइस शेयर नहीं कर सकते, कीबोर्ड को हम शेयर नहीं कर सकते, तो बी इसका सही आंसर है। बेस बैंड इस बेस बैंड क्या है ये हम लोगों ने बताना है। यहाँ पर बेस बैंड है a transmission of signal without modulation, ठीक है, तो बेस बैंड में हम जो भी सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं वो हम विदाउट मॉड्यूलेशन के ट्रांसमिट करते हैं। बेस बैंड रेफर करता है original frequency range of the transmission, ठीक है, बेस बैंड में जो है ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी रेंज रहती है ट्रांसमिशन की before it is converted to the modulated of different frequencies range. तो इसी, ठीक है, जब तक हमने उसको जो है डिफरेंट फ्रीक्वेंसी रेंजेस में मॉड्यूलेट नहीं किया जाता तब तक वहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी रहती है ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी ट्रांसमिटेड रेंज रहती है बेस बैंड में, तो ए इसका सही आंसर है। To connect a computer with a device in the same room you might be luckily to be use. अगर हमने दो कंप्यूटर को एक रूम में कनेक्ट करने हैं तो इनमें से हमें जो है किसकी ज़रूरत पड़ती है, तो इसका सही आंसर ए है, एक को एक्सियल केबल की ज़रूरत जो है हमें वहाँ पे पड़ेगी।
Administrative supervision of database activity is the responsibility of the administrative supervision जो रहती है डेटाबेस एक्टिविटी में, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनमें से कौन करता है, किसकी रहती है, तो ये हम लोगों से पूछ रहा है एग्जामिनर। तो इसका सही आंसर है डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर की वो रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, तो ए इसका सही आंसर है। What is the serious problems of the file management system? File management system की सीरियस प्रॉब्लम क्या रहती है ये हम लोगों को बताना है। तो इसका सही आंसर है ऑल ऑफ दीज या फिर all of the above is the serious problem of file management system. Data redundancy वहाँ पे रहती है, डिफिकल्ट टू अपडेट वहाँ पे रहता है, प्रोग्राम डिपेंडेंसी वहाँ पे रहती है। डेटा रिडंडेंसी मीन्स कि सेम टाइप ऑफ डेटा जो है बार बार वहाँ पे ऑक्यर हो सकता है, डिफ़िकल्ट टू अपडेट रह सकता है उस वजह से, और प्रोग्राम डिपेंडेंसी तो वहाँ पे जो है रहती ही रहती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फर्मवेयर मीन्स फर्मवेयर का क्या मतलब है ये हम लोगों को बताना है। तो ये सॉफ्टवेयर अवेलेबल ऑन हार्डवेयर, तो इसका सी सही आंसर है। जान लेते हैं कि फर्मवेयर होता क्या है। फर्मवेयर जो है एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम रहता है और set of instructions of program रहती है जिसे हम हार्डवेयर में डिवाइसेस में जो है इंस्टॉल करते हैं। ये ये हार्डवेयर डिवाइसेस में क्या करता है, ये नेसेसरी इंस्ट्रक्शंस को वहाँ पे प्रोवाइड कर, करवाता है और वो बताता है कि हाउ जो है डिवाइस कम्युनिकेट, डिवाइस के हार्डवेयर जो है कैसे कम्युनिकेट करेंगे एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में, तो वो कौन करता है, फर्मवेयर ही करता है। और इसे हम अधिकतर कहाँ पे स्टोर करते हैं अपने डिवाइसेस में, फ्लैश मेमोरी में हम इसे स्टोर करते हैं और हार्डवेयर डिवाइसेस में जो है स्टोर करते हैं। तो ये स्मॉल टाइप्स ऑफ प्रोग्राम ही रहता है। ई ई प्रोम इस, ठीक है, ई प्रोम जो है क्या है इनमें से यहाँ पे आप लोगों ने बताना है। तो ई प्रोम क्या स्टैंड करता है, इलेक्ट्रिकली इरेजिबल जो है ई प्रोम स्टैंड करता है, तो डी इसका सही आंसर है। फाइल रिकॉर्ड लेंथ क्या है, फाइल रिकॉर्ड लेंथ हमने बतानी है, तो इसका सही आंसर सी है, depends upon the size of the file. ठीक है, तो फाइल रिकॉर्ड लेंथ जो है साइज ऑफ द फाइल पे डिपेंड करती है। अगर जितना भी साइज रहता है तो हम वहाँ से आइडिया लगा सकते हैं कि फाइल की रिकॉर्ड लेंथ जो है कितनी रहती है, तो सी इसका सही आंसर है। What is the transfer rate of standard U S B two point O devices, ठीक है, तो ट्रांसफर रेट क्या रहता है स्टैंडर्ड यूएसबी 2.0 का, तो ये हम लोगों ने बताना है। तो इसका बी सही आंसर है 480 मेगाबिट पर सेकेंड के हिसाब से ट्रांसफर रेट रहता है किसी भी स्टैंडर्ड यूएसबी 2.0 का। Your computer suddenly shut off and doesn't turn on after repeated attempts, what is the mostly likely be cause. ठीक है, अगर आपका कंप्यूटर जो है सडनली शट ऑफ हो जाता है, मतलब बंद हो जाता है और आपके जो है बार बार जो है रिपीटेड अटेम्प्ट्स के बाद भी ऑन नहीं होता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं या फिर क्या हुआ है आपके कंप्यूटर में, तो ये एग्जामिनर हमसे पूछने की कोशिश कर रहा है। तो इसका सही आंसर है B hard hard drive crash. ठीक है, तो हो सकता है कि वहाँ पे जो है पॉसिबिलिटी है कि आपके कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव जो है क्रैश हो गई है, इस वजह से वो जो है ऑन नहीं हो रहा है, तो इसका बी सही आंसर है। आज के इस वीडियो लेक्चर को यहीं पे बाइंड अप करते हैं। आप लोगों ने करना क्या है कि प्लीज़ इस mock test को जो है अटैम्प्ट ज़रूर करें, मुझे एक पिक ज़रूर सेंड करें ताकि मुझे पता चले कि मेरे चैनल पे किस लेवल के स्टूडेंट्स हैं और मुझे किस लेवल की आगे जो है मेहनत करनी है आप लोगों को और भी mock test प्रोवाइड करवाने में। और यहाँ पे कोई भी मिस्टेक है तो आप मुझे बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तब भी आप लोग मुझे बता सकते हैं। और अगर आप मेरा वर्क पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो है आप मेरे साथ अपडेटेड रहने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। Thanks, thanks for watching.